ये हलो फ्रेंट्स राद रादेश वागत आपका मेरे यूटूप चैनल पे, आज मैं आपको बहुत ही पियारा साय ए जो की बहुत ही बनाना एजी है और इसको हम फिलो के साप से भी यूज कर शकते है और बेक के estáp Сे भी यूज कर सकते 2 in 1 है इसको हम दोनों साब से यूज कर सकते हैं ये देखे पिलो से के साब से भी यूज कर सकते हैं और बेक के सब तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं इसके लिए मैंने एक पूरा ना फटा बैट सिट लिया है और एक ये कपड़ा लिया है और एक हमें फोम सिट लगेगा और में से फोल्ड करना है और आपके घर में कोई भी प्लेट या कोई छोटी थाली जैसे मैं ये छोटी थाली से चूँक की मदद से निसान लगाऊंगी तो आप जिस भी साइज का बनाना चाहते हो उसी साब से ऐसे कुछ भी रख करके और ऐसे निसान लगा सकते हो देखें निसान लग गया है अभी मैं थोड़ा सा इससे बड़ा बना रही हूं अलका सा तो इसके बाहर की साइड मैंने एक निसान और लगाया है जिसको भी कट कर लेंगे और यह हम बीना पैसे से इसमें जीप और फोर्म लगाया है फोर्म की जगे पर प्राइस वे वागिरा भी यूज कर शकते हो तो सिरफ हमें जीप का ही पैसा लगेगा बिलकुल फ्री में फ्री ओप कोश्ट आप पिलो और बैक दोनों इसमें बना सकते हो एक साथ अलग बनाने की बिजरूत नहीं है जब बैक का यूज करना है बैक का यूज कर शकते हो और पिलो का यूज करना है पिलो का यूज कर शकते हो इस तरह से तीनों पीस रखेंगे नीचे लाइनिंग बिच में फोर्म और उपर मैन फैब्रिक और ऐसे सिलाई लगाएंगे दोनों प कर दिया है अभी उपर से तीन इंच पर एक मार्ड करूंगे और इसको स्केल से सीधा लाइन रो करूंगे कि इसे कट करेंगे और इसी तरीके से यह दूसरे पीच पर भी तीन इंच का निसान लगा करके और सीधी लाइन रो करके और वो जो कपड़ा कटके है उसे रख करके देखेंगे हमारी लाइन सीधी है बिलकुल सीधी है बराबर है तो इसको भी कटिंग कर देंगे अभी इन दोनों में हम जीपटेज करेंगे इस तरीके से दोनों में मैं ऐसे जीपटेज कर दूँगी और जीपटेज करने के बाद आपको बताती हूँ दोनों में जीपटेज कर दी है अभी इस पे टोप स्टिच लगाएंगे ये दबाने के लिए ताकि कपड़ा ये रनर के बीच में आए तो टोप स्टिच भी हो गया है अभी बैट सीट से दो सरकल और हमें निकालने हैं इसके पोकेट के लिए इस बैट सीट से मैं दो और नि निकालने हैं बैट सीट से और अभी इनको कैसे सीलना है देखो ये दोनों को ऐसे रख करके इन दोनों को इसके उपर रख करके और ऐसे राउंड में सिलाई लगा देने है अभी सिलाई लग गई है तो ये मेरी दोनों पोकेट बनके तैयार हो गई है देखे कुछ नहीं है बिल्कुल हीजी है बस अल्का ध्यान देने की ज़ुरूद है। आप समझ के लोगे तो बिल्कुल हीजी है। एक बार बना लोगे ना, तो आपको भी जी लगने लगें। यहां पर बीच सेंटर निकालेंगे इसका, ताकि हम बीच का बेस निकाल सके, यह सेंटर से, टेप से हम निकालेंगे कि हमारा कितना इंच आ रहा है, यह सरकल, देखें, थर्टी टू पॉइंट आ पा रहा है, तो मैं इसका डेड़ इंच एक्ट्रा ले रही हूं, क्योंकि हम जो सिलाई लगाएंगे न, उसके अंदर जाएगा, यह मैंने एटिन लिया है, ऐसे और लंबाई में मैंने थर्टी फोर लिया है, क्योंकि उसमें से मैंने डेड़ सिट, यह दोनों को भी कट कर लेंगे, यह देखे, तीनों पीस कट हो गए है, अभी नीचे लाइनिंग बीच में फोर और उपर यह मैंन फैब्रिक, तीनों को रख करके, अच्छे से, इनमें भी ऐसे सिलाई लगानी है, देखे, सिलाई लग गई है, अभी यह जो से घर पे पड़े बैड सीट, बेकार कपड़े, पुराने कपड़े हैं उन से, ऐसे अच्छे अच्छे बैग, पिलो वगएरा सब कुछ भी बना सकते हो, और इसको तो हमें मार्केट से पिलो भी नहीं लाना है, और बेग भी नहीं लाना है, दोनों काम एक साथ हो रहा है, देखिए, अभी मैंने इसको जो पॉइंट निकाला था, वहां से मार्क किया है, ताकि ये मेरा बराबर बचा है इसमें, अभी ये मैंने मैचिंग के लिए मैरून कलर का कपड़ा लिया है, जिसकी मैं फ्रिल बनाऊंगी, तो तीन इंच पे मैं निसान लगा रही हूँ, य और इनको इसकेल से सीधा लाइन ड्रो करके, सीधी लाइन ड्रो करके, कट करना रही है, ऐसी मैरे इनने चार पटिया निकाल ली है, क्योंकि फ्रिल में कपड़ा ज़्यादा लगेगा, तीन तीन इंच के, मैं ऐसे चार पटिया निकालूंगे, ऐसे रख करके एक के उपर, यह मैंने निकाल ली है, अभी दो पटि को एक साथ ऐसे लंबे में जोइंट करूंगे, और दो पटि को उनको अलग जोइंट करूंगे, जोइंट कर के दिखाती हूँ, अभी हमें इसको डबल फोल्ड करना है, कपड़े को double fold करके और आप कहीं से भी लगा सकते हो यहां से या फिर यहां से कहीं से भी start कर सकते हो ऐसा जरूरी नहीं है कि इसमें कहीं पर मैं कहीं से start करना है और ऐसे ऐसे एक के उपर एक रखते हुए चुनट डालना है gathering بنाना है आप अगर beginners हो तो पहले चुनट ये डाल के फ्रिल बना के रख सकते हो उसके बाद इसमें अटेच कर सकते हो मैं डाइरेक्ट इसमें अटेच कर रही हूँ ये देखे, मैंने फ्रिल डाल लिये दोनों में अभी इसमें मैं निसान लगाऊंगी हमें ये इसको बैल्ट जो लगाना है उसके लिए हैंडल जो लगाएंगे उसके लिए निसान लगा रहे हूँ ऊपर से seven इंच पे और side से four इंच पे लगा है इसी तरीके से चारों तरफ निसान लगाने है देखे, दोनों तरफ लगा दिये और ये दोनों तरफ भी उपर से से वन इंच पे और ये साइड से फॉर इंच पे आएगा वो साइड भी ऐसा ही निसान लगाना है क्योंस ऐसा निसान लगा कि हम जब बनाते हैं तो मेजरमेंट से हर चीज बराबर बनती है कहीं पे भी कुछ भी उपर नीचे नहीं होता है, हैंडल प्रोपर लगता है, ऐसा उपर नीचे कि इधर भी नहीं, क्योंकि इसमें बराबर पकड़ने पड़ते हैं इसके लिए, यहां से शिलाई लगाऊंगी, और उधर भी शिलाई, देखिए, हैंडल मैंने लगा दिये, दो साइड बे, ऐसे जीप अटेज करने हैं, अभी यह टोपे स्टिच लगा ना मेरे को, टोपे स्टिच लगा दिया है, अभी साइड के बेस कैसे जोड़ने है, वह बताते हूं मैं आपको, यह पहले जो एक्ट्रा है जीप, वह निकाल देंगे, यह साइड जीप है, इसका सेंटर पॉइंट निकालना है, क्योंकि इसको जोड़ने के लिए सेंटर पॉइंट लगेगा, तो इसका ऐसे सेंटर पॉइंट निकालेंगे, आई होब आपको ये वीडियो जरूर पसंद आएगा और पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लेना ताकि और भी ऐसे नए नए वीडियो आपको देखने को मिले और हाँ जिनको ये बैग वगेरा बनाने का सोक है उनको आपके रिलेटिव कोई है तो उनको भी शेयर जरूर कर देना ताकि वो भी इस तरह के बैग बना सके ये देखें यहाँ पे जिप के साथ पहले पिन लगा दूँगी ताकि इदर उधर ना हो सेंटर पॉइंट और इस तरह से पिन लगा करके चारो तरफ उसके बाद सिलाई करूंगे दिखाते हैं मापको पिन लगा के ये देखें इस तरह से सिलाई करनी है इसी तरह से वो साइड भी मैं सेंटर पे यहाँ पे पिन लगा रहे हूंगी यहाँ पे मैं एक ही पिन लगा रही हूं वो साइड मैंने बिगनर्स के लिए बता है क्या पिन लगा के सिलोगे तो बेस्ट रहेगा ये देखे मैंने दोनों तरफ अच्छे से सी लिया है अभी मैं आपको इसे सीधा करके दिखाती हूँ और जो हमारा पिलो बनेगा उसका मैन अभी बाकी है जो मैन हमें जिप लगानी है वो तो भी बाकी है ये देखे दोनों साइड हमारी पोकेट बन गई सामान डालने के लिए और बीच में कितना बड़ी जगह मिलिया है सामान डालने के लिए कितना बड़ा पोकेट बना है अभी यहाँ पे मेरे को जिप लगानी है आप इधर यहाँ पे ध्यान से देखिए कि जिप कैसे अटेच करना है यही है इस बेक का मैन ये जो हैंडल है इन दोनों के बराबर बीच में ये जिपाने चाहिए और जहां पे हमारा बैक का निश्चे का हिसा टिकता है बेस है वहां से हम स्टार्ट करेंगे ऐसे पिन लगा के और इसी तरीके से दूसरी पिन लगा देंगे ये देखे दोनों तरफ और अभी इनको ऐसे गुमाते हुए तिर्चा बिल्कुल ध्यान से हमें ये वाली जी पटेच करनी है इसी जीप का मैन इस बेग मैं है इसको ऐसे क्रोस में लेते हुए बिल्कुल यहां पे जो आ रहा है यहां पे हमारा जीप यहां पे आना चाहिए मैन और फिर ये सरकल के चारों तरफ आना चाहिए तो मैं लगा के दिखाती हूँ आपको कैसे ये देखिए इस तरीके से चारों तरफ जीप अटेच करनी है अब इसमें मैं रन्नर डालूंगे और यहां पे हमें कपड़ा लगाना है ताकि हमारी ये जीप निकले ना रन्नर बहार ना निकले इस कपड़े को हम चारों तरफ से ऐसे मैं फोल्ड कर दूँगे और इसके उपर सिलाई करने है यहां पे ताकि हमारी ये जीप रन्नर जो है बहार ना निकले यहां से दिखा दिखें ये देखें सेम मैंने कपड़ा लगाया है ताकि इजीली पता ना चले कि यहां पे हमने सिलाई लगाई है और ये जो है उपर वाले यहां पे भी चैन निकलने का रहता है तो इसको भी हम उल्टा फोल्ड करके ऐसे लगा देंगे अभी देखें बेग बन गया है इसमें मेरे कितने सारे कपड़े आ जाएंगे कितने मैंने साड़ियां डाली है अभी मैं आपको पहले कपड़े डाल कितने सारे कपड़े आ गए इसके अंदर देख कितना सुन्दर दिख रहा है राउंड सेप में आपको कहीं पे जाना है तो आप इस तरह से कपड़े डाल सकते हो अगर कहीं नहीं जाना है घर पे रखना है तो हम ऐसे तो हमारे दोनों काम एक साथ हो जाएंगे पीलो भी हमें अलग से बनाने की जरूरत नहीं है और बेग भी अलग से बनाने की जरूरत नहीं है ये देखें पीलो कितना सुन्दर बना है तो चलिए फ्रेंड्स मिलते है नेक्स्ट वीडियो में फिर से कुछ नए के साथ तब तक के लिए सबी को रादे रादे